नमस्कार बहनों और भाइयों, आज का यह पॉडकास्ट एपिसोड सूतक के समय पूजा पाठ संबंधी कार्य माला जप करना उचित है या नहीं, इस नाम से है। आशा है आपको यह प्रसारण अच्छा लगेगा और इसकी सामग्री भी पसंद आएगी। चलिए शुरुआत करते हैं। हिंदू धर्म में सूतक को एक महत्वपूर्ण और सम्माननीय परंपरा माना जाता है, जो परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु या शिशु के जन्म के दौरान मनाई जाती है। सूतक की अवधि के दौरान पूजा और धार्मिक कार्यों पर अनेक प्रतिबंध लगाए जाते हैं। इन प्रतिबंधों का मुख्य उद्देश्य परिवार को उनके प्रियजनों के साथ बिताने और स्वच्छता बनाए रखने का समय देना है। सूतक के समय पूजा करना, मंदिर में प्रवेश करना या किसी भी धार्मिक क्रिया में भाग लेना वर्जित होता है। इस अवधि में परमात्मा के सानिध्य से दूर रहना प्रमुख है, ताकि परिवार को अपनी व्यक्तिगत और भावनात्मक स्थिति का सामना करने का समय मिल सके। यह परंपरा सिर्फ पूजन क्रियाकलापों को ही नहीं, बल्कि सांस्कृतिक और सामाजिक गतिविधियों को भी सीमित करने का प्रयास करती है। धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से सूतक का समय परिवार के सदस्यों के लिए आत्ममंथन और आत्मसुधार का समय होता है। ईश्वर से एकांत में प्रार्थना, ध्यान और शांति का अनुभव करना उचित समझा जाता है। यह परंपरा व्यक्ति को आध्यात्मिक और भावनात्मक रूप से पुनर्निर्माण करने का अवसर प्रदान करती है। सूतक के धार्मिक महत्व का एक प्रमुख उदाहरण यह है कि परिवार के सदस्यों को भगवान के साथ संपूर्ण आत्मीयता से जुड़ने के लिए एक चरण प्रदान किया जाता है। यह सकारात्मकता और स्वच्छता का संदेश फैलाने का एक तरीका माना जाता है। इसलिए सूतक के इन नियमों का पालन करना न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से आवश्यक है, बल्कि यह व्यक्ति के मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी है। समाज के विभिन्न क्षेत्रों में इसके पालन के तरीकों में भिन्नता हो सकती है, लेकिन इसका मूल उद्देश्य हर जगह एक समान रहता है: परिवार को एकजुट रखना और उन्हें उनके दुख या खुशी के क्षणों में समर्थन देना। इस प्रकार सूतक की अवधि का सही तरीके से पालन करना आवश्यक है, ताकि उसके धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व को समझा और मान्यता दी जा सके। सूतक के दौरान माला जप, पारंपरिक दृष्टिकोण और विवाह। हिंदू धर्म में सूतक का समय अत्यंत संवेदनशील माना जाता है, जहां धार्मिक और आध्यात्मिक क्रियाओं पर विशेष ध्यान दिया जाता है।
सूतक काल के दौरान माला जप करने के संबंध में पारंपरिक और विवादित दृष्टिकोण उभरकर सामने आते हैं। विभिन्न धार्मिक ग्रंथों और पौराणिक कथाओं में सूतक के समय माला जप की व्याख्या भिन्न भिन्न तरीके से की गई है। पारंपरिक दृष्टिकोण के अनुसार सूतक काल में हर प्रकार की पूजा पाठ और धार्मिक गतिविधियों से विरत रहने की सलाह दी जाती है। गरुड़ पुराण और विष्णु स्मृति जैसे ग्रंथों में सूतक के समय किसी भी प्रकार की धार्मिक साधना को वर्जित माना गया है। इन ग्रंथों के अनुसार मृत्यु और जन्म के समय व्यक्तियों के मानसिक और शारीरिक शुद्धिकरण की आवश्यकता होती है और इसलिए इस समय ईश्वर का नाम जप करने से बचना चाहिए। वहीं कुछ विद्वानों और संतों का मत है कि सूतक का समय वास्तव में आत्मसमर्पण और भक्ति का ही एक प्रकार है। इन्हीं विचारों के चलते कुछ लोग सूतक के दौरान माला जप को स्वीकारते हैं। श्रीमद् भगवद गीता जैसे ग्रंथों में हर परिस्थिति में भगवान के नाम का स्मरण करने की सलाह दी गई है। विभिन्न हिंदू संप्रदायों में इस मुद्दे पर मतभेद हैं। उदाहरण स्वरूप वैष्णव संप्रदाय के अनुयायी इस समय में भी भगवान विष्णु के नाम का जप करते हैं, जबकि शैव संप्रदाय के कुछ अनुयायी इसे वर्जित मानते हैं। विवाद का मुख्य कारण यह है कि धार्मिक अनुष्ठान और साधना बहुत ही व्यक्तिगत होती है और व्यक्ति अपनी आस्था और विश्वास के अनुसार निर्णय लेता है। सूतक के दौरान माला जप करना सही है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय व्यक्तिगत आस्था और धार्मिक अनुशीलन पर निर्भर करता है। सूतक में माला जप करने के लाभ और हानियां आध्यात्मिक दृष्टिकोण। सूतक के समय माला जप करने के लिए आध्यात्मिक दृष्टिकोण से कई लाभ देखे जा सकते हैं। जब व्यक्ति भगवान का नाम जप करता है तो उसकी मनोदशा शुद्ध होती है और मानसिक शांति मिलती है। यह न केवल आत्मिक उन्नति में सहायक होती है, बल्कि व्यक्ति की आंतरिक शक्ति में भी वृद्धि करती है। सूतक के प्रतिबंधों के बावजूद भगवान का नाम जप करने से एक तरफ मानसिक और आत्मिक शांति प्राप्त होती है, जो किसी भी संकट के समय में अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से माला जप करने को भगवान की भक्ति और विश्वास के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। यह स्वयं को ईश्वर के समीप अनुभव करने का एक साधन बन जाता है। हालांकि सूतक के दौरान भगवान का नाम जप करने के खिलाफ भी तर्क प्रस्तुत किए जाते हैं। कुछ मान्यताओं के अनुसार सूतक के दौरान धार्मिक अनुष्ठानों से दूरी बनाए रखनी चाहिए और किसी भी प्रकार की पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। माला जप करना व्यक्तिगत विश्वास और भक्ति पर निर्भर करता है।
जो व्यक्ति अपनी भक्ति के लिए माला जप को आवश्यक मानते हैं, वे सूतक के दौरान भी इसे जारी रखते हैं। वहीं कुछ लोग मानते हैं कि सूतक एक पाबंदी का समय होता है, जिसमें सभी तरह के धार्मिक कार्यों से दूरी बनाए रखना चाहिए। कारण जो भी हो, सूतक के समय माला जप करने के फायदे आध्यात्मिक दृष्टिकोण से स्पष्ट हैं। यह मानसिक और आत्मिक स्थिरता प्रदान कर सकता है और संकट के समय में एक संतुलन देने वाला साधन हो सकता है। अतः माला जप करना या नहीं करना एक व्यक्ति के व्यक्तिगत विश्वास और परंपराओं पर आधारित निर्णय होता है। बस आज का एपिसोड यहीं समाप्त करते हैं। अगली बार फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। यदि हमारा यह प्रयास आपके हृदय को कहीं स्पर्श कर जाए तो आभार रूप में आप इसे शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार।